सीमा हेदर, भगोडी, किर्मिनल, तुमने ये सुना प्रेम शुकला का बयान, बीजेपी का बयान, तुमारा भाई जो कहता था के मैंने याची का डाली है, ये प्रेम शुकला का बयान, बीजेपी के नेता का बयान, तुमारे मुँ में कलक फेरता है सीमा हेदर, तुमारे भा भाई जूट बोलता था हम बार बार कहते थे सीमा हैदर तुम्हारा भाई जूट बोलता है कोई बीजेपी की सपोर्ट नहीं है तुम्हारे भाई को नहीं तुम्हें किसी बीजेपी के नेता की तुम्हें सपोर्ट है नहीं तुम्हारे भाई को सपोर्ट है ये प्रेम शुक गुलाम हेदर आप खुश हो जाओ, आपको मुबारक हो, प्रेम शुकला का बयान आपके फेवर में है, आपको बहुत बहुत बदाई हो, बहुत बहुत मुबारक हो, योगी अधितनात की सिर्फ एक काल आ गई, तुम्हारा भाई, तुम्हारी राखी तुम्हारे मुँ पर म तुम्हारा भाई नहीं है असलाम लेकुम दोस्तों प्रोफेसर रोशन अली एजीम है बात करना चाहेंगे सीमा हेदर केस के हवाले से आज केस में एक बड़ी पेशरफ्त हुई है उस हवाले से ये बड़ा जरूरी था कि आप से वो डिसकस की जाए भारतिय जनता पार्टी बीजेपी के एक रहनुमा है प्रेम शुकला साब अब प्रेम शुकला साब का अहम बयान आया है कि जितने भी हिंदोस्तान में घुस बेठी हैं इलिगल इमिग्रेंट्स हैं हम उनको उठा के भार भेजेंगे उन इलिगल इमिग्रेंट्स में चाहे बंगाली हो चाहे पाकिस्तानी हो चाहे कोई और हो प्रेम शुकला साब की ये जो प्रेस ब्रीफिंग है ये तमाम अहम है इस हवाले से बात करना बड़ा धरूरी समझता था तो सबसे पहले आएं हम प्रेम शुकला साब का ये बयान देखते हैं उसके बाद हम रिसकस करते हैं आप लोग घुसपैटियों के उपर लगातार काम कर रहे हैं और यही नहीं आप लोगों की उन पर भी नजर है जो दूसरे देशों से आज शर्णार्थी यहां रह रहे हैं किस तरीका का काम खो रहा है गुसपैटियों के संदर में भारती जनता पार्टी की पहले से नीत रही है गुसपैटियों को इस देश से निकालना चाहिए और कई जबंपर उसका जो है डिमोग्राफिक चेंज करने की स्थितित गुसपैटियों की जनता पार्टी संदर में हमेशा से इस पक्ष में रही है कि जो घुसपैटियों भारत में खुशे हैं उनको निकालना चाहिए और घुसपैटियों और शर्णार्थियों के बीच में सपस्ट भी भाजन करने की आवशक्ता है घुसपैटियों भी यहां से निकालना चाहिए और इस तरह से इनार्थी पर कड़ाई करना प्रारम किया और असम में बड़े पैमाने पर ऐसे घुसपैटियों के शिनाक्त भी की गई उनके खिलाफ कारवाई की प्रक्रिया भी प्रारम की गई उसी तरह देश में जहां भी घुसपैट यह घुसे हैं उनका उनको इस शिनाक्त करना और उनके खिलाफ कारवाई करना जो घुसपैट करना है उनके खिलाफ कारवाई होनी है उनको कारवाई निश्चित दोर पर होगी जी दोस्तों आपने प्रेम शुकला साब का ये बयान देखा इस में से साफ साहर है कि भरती अजनता पार्टी बीजेपी का मुकुफ क्या है बीजेपी कभी भी हिंदोस्तान में इलीगल इम्मिगरेंट बरदाश नहीं करेंगे अब प्रेम शुकला साब बीजेपी और बीजेपी के जो अहम नेता हैं हम उन से गुदारिश करते हैं कि आप सीमा हैदर भी एक इलीगल इम्मिगरेंट हैं घुस बेटिये हैं हिंदोस्तान में उसको भी हिंदोस्तान से बाहर फेंका जाए उसके लिए भी आप बयान आप जाहर करें प्रेम शुकला साब आपका बयान आना बड़ा ज़रूरी था सीमा हैदर के हवाले से हम ताजित करते हैं आपके बयान की हम आपको खराज़ तहसीन पेश करते हैं कांग्रेच चुल्लैशन करते हिंदोस्तान में कोई भी घुस पैठिया नहीं होना चाहिए चाहे बंगाली हो चाहे पाकिस्तानी हो अब आपको अपना मोकुफ सीमा हैदर के हवाले से भी देना चाहिए कि सीमा हैदर भी एक घुसपेटिया है इलीगल इमिगरेंट है उसको भी उठा के भार फेंगना चाहिए प्रेम शुकला साब की इस प्रेस पयान से गुलाम हैदर भी बड़ा खुश हुआ है हमें भी जो प्रेस कांफरंसी या प्रेस बयान था हम उसको अहमेत देते हैं और हम जो है हैदर को भी मुबारक बात पेश करते हैं और जितने लोग हिंदोस्तान के हैं पाकिस्तान के हैं जिनके सेंटिमेट्स गुलाम हैदर और सीमा हैदर के साथ जुड़े हुए मैं उनको भी मु वोकफ है कि किसी भी मुलक में किसी इमिग्रेंट को इलिगल इमिग्रेंट को नहीं होना चाहिए तो उमीद यही है कि BJP प्रहम शुकला और इनके बड़े जो नेता हैं वो एक प्रेस बैन जारिकरेंगे सेमा हैदर के आवाले से कि सेमा हैदर भुसर्वेट यहाई priority इमिग्रेंट है उनको भी बाहर भेंका जाएगा अब मेरा ये अगला बयान गुलाम हेदर के लिए है गुलाम हेदर आप खुश हो जाओ आपको मुबारक हो प्रेम शुकला का बयान आपके फेवर में है आपको बहुत बहुत बदाई हो बहुत बहुत मुबारक हो आपकी फ प्रेम शुकला का बयान, BJP का बयान तुम्हारा भाई जो कहता था कि मैंने याची का डाली है, जो चीस मिनिस्टर है, उनके पास ये प्रेम शुकला का बयान, BJP के नेता का बयान, तुम्हारे मुँ में कलक फेरता है सीमा हेदर तुम्हारे भाई की ए मुँ पे भी कलक फेकता है सीमा हेदर तुम्हारा भाई जूट बोलता था हम बार बार कहते थे सीमा हेदर तुम्हारा भाई जूट बोलता है कोई बीजेपी की सपोर्ट नहीं है तुम्हारे भाई को नहीं तुम्हें नहीं किसी बीजेपी के नेता की तुम्हें सपोर्ट है नहीं तुम्हारे भाई को सपोर्ट है ये प्रेम शुकला का जो बयान है ये लानत भेजता है तुम पर सीमा हैदर और तुम्हारे भाई एप DJP के तमाम जो नेता हैं हमारे साथ हैं कोई साथ नहीं है अगर साथ होते सीमा हैदर तो प्रेम शुकला का बयान ये तुमारे हक में होता हां ये बंगालियों समय तमाम इ לאG helmig sausage के लिए लेकिन सीमा है wraith तुमारे लिए एक इशारा है कि तुमारा भाई A.P. Singh ड्रामे बाद है, नोटंकी है, नाटकी है, जूटा है, मकार है, जूट बोलता है, प्रेम शुकला का बयान तुम्हारे भाई का सत्या नास कर दिया, तुम्हारा सत्या नास कर दिया, मैं एक बार फिर तुम्हें कहता हूं सीमा हैदर, बच्चे उठाओ, पाकिस्तान के हाई क बार बार हम पहते हैं तुम्हार भाई नहीं है। लो और तुम ये प्रेम शुकला साब का बयान तुम बड़ी घोर से सुनो ये प्रेम शुकला साब का जो बयान है ये पूरी बीजेपी पार्टी की तर्जुमानी करता है हिंदुस्तान तमाम हिंदुस्तान में रहने तुम भी कान कोल कर सुनलो सीमा हैदर, तुम भी किसी सूरत में हिंदुस्तान में काभल कबा नहीं हतनी वुल राउना कि तुमने केसे बच्चों की जिन्दगी बरबाद की तुमने केसे अपनी जिन्दगी बरबाद की तुमने केसे गुलाम हेदर की जिन्दगी बरबाद की तुमने केसे हिंदोस्तान के लोगों के सेंटिमेंट से खिलवार किया तुमने केसे पाकिस्तान के लोगों के एहसास से सीमा हैदर, तुम्हें डूब मरना चाहिए सीमा हैदर, अभी भी तुम्हारे पास वक्त है, तुम सचिन मीना, एपी सिंھ, नेतरपार्ट सिंघ मीना, इनको लानत भेज के, तुम खुद को सरेंडर करो पाकिस्तान के हाइ कमीशन में, बच्चों को सरेंडर करो, तुम पाकि कोशिश करेंगे फैदर ने भी ये रिक्वेस्ट की है कि तुम्हारे मामले में सोचा जाएगा तुम्हें माफ किया जाएगा तुम्हारी भेने भाई भी तुम्हें माफ करना चाहते हैं हां रियासत तुम्हें माफ चला जाए तुम्हें सदा हो जाए सेक्शन फोटी ना फारे नेक्ट में फिर तुम ना पाकिसान की रहोगी ना हिंदुस्तान की रहोगी ना तुम सचिन मीना की रहोगी ना गुलाम हैदर की रहोगी ना तुम्हारी मदद रोशन अली अजीम कर सकेगा ना तुम्हारी मदद एपी सिंग कर सकेगा, तुम्हारा मुकदर जेल में होगा, जेल की सलाकों में होगा, तुम्हारी जिन्दगी बरबाद हो जाओगी और तुम जेल में सड़ के मर जाओगी और कुछ भी नहीं होगा, सीमा हैदर तुम होश के ना खुन लो